Hello everyone, welcome to WiFi Study which a part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं 1000 एमसीक्यू सीरीज का एक और नया पार्ट, जिसमें हम कुछ और नए क्वेश्चंस देखने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और शेयर करना मत भूलिए। ये क्लास दोस्तों wifistudy Studios पे सुबह मॉर्निंग में nine A M, sorry six A M पर आती है, तो आप इसको देख सकते हैं। बाकी अगर आपने अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम को फटाफट ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि 1000 एमसीक्यूज़ मैं आपको यूट्यूब पे कवर करा रहा हूँ, बाकी के 4000 एमसीक्यूज़ मैं आपको अनअकैडमी की स्पेशल क्लासेस के थ्रू कवर करा रहा हूँ। अगर आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लेते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि कैसे कैसे कवर हो रहे हैं। ठीक है, कुल मिला के 5000 एमसीक्यूज़ कवर करा रहा हूँ। टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना। अनअकैडमी प्लस कोई भी स्टूडेंट ज्वाइन करता है तो अनअकैडमी प्लस के क्या क्या बेनिफिट्स हैं वो मैं बता देता हूँ। लाइव क्लासेस मिलती है, स्ट्रक्चर कोर्स आपको मिल जाता है, पर्सनल गाइडेंस आपको मिलती है, टेस्ट एनालिसिस आपको मिल जाता है, एक्सपर्ट की guidelines, study planner, study material, weekly test, unlimited access और भी बहुत सारी चीज़ें दोस्तों जो अनअकैडमी प्लस पे आपको प्रोवाइड की जाती है, जो कि एक एग्जाम को क्रैक करने में चाहिए होती है। तो अनअकैडमी प्लस का अगर कोई भी सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं तो इस रेफरल कोड को आप यूज कर सकते हैं। मैक्सिमम डिस्काउंट आपको सभी कैटेगरी में मिल जाएगा, चाहे आप, आप किसी भी एजुकेटर का कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं। अभी दोस्तों संडे को कॉम्बैट है, जिसमें 50 क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे, 40 मिनट में कवर करने होंगे और उसमें आप अच्छे खासे प्राइस विन कर सकते हैं। तो आप देखिए आपको कितना प्राइस मिलता है। एनरोल करने के लिए कोड यूज करिएगा स्टडी टेन, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कॉम्बैट का मिल जाएगा। सफलता बैच भी आप एनरोल कर सकते हैं और सफलता बैच में भी आप लोगों को स्टडी टेन कोड का उपयोग करना है। देखिए अगर आप 24 मंथ का सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं तो 325 पर मंथ ही आपको केवल पेड करना है, और 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन पेड ज्वाइन करते हैं तो फाइव फोर्टी टू पेड करना है पर मंथ के हिसाब से। तो बेस्ट आपके लिए जो रहेगा वो 24 मंथ का रहेगा और आप इसमें कोड अप्लाई करेंगे तो और भी डिस्काउंट मिल जाएगा। सभी test free of cost available है, लिंक सभी के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में स्टडी टेन कोड लगा के आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों, पूरा एंड तक देखिएगा सेशन को। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, डायना एडुलजी हाल ही में समाचारों में है, वह किस भारतीय टीम की पूर्व महिला कप्तान थी? तो अगर आपको क्वेश्चन का आंसर पता होगा तो कमेंट बॉक्स में बताते रहिएगा। इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों हो जाएगा क्रिकेट टीम की, ये पूर्व कप्तान थी। देखिए डायना एडुलजी भारतीय क्रिकेट टीम की पूर्व महिला कप्तान थी और भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने यानी कि बीसीसीआई ने भारत की पूर्व महिला क्रिकेट कप्तान डायना एडुलजी को CK Naidu life time achievement award 2018 से सम्मानित किया था। दोस्तों इसी के साथ साथ डायना एडुलजी को पहले देश के सर्वोच्च खेल सम्मान और 1983 में अर्जुन पुरस्कार और भारत सरकार ने उन्हें 2002 में पद्मश्री नागरिक सम्मान से भी सम्मानित किया था। तो ये भी सारी चीज़ें आप लोग याद रख सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से।
दूसरा क्वेश्चन है, भारतीय रुपए का प्रतीक यानी कि सिंबल कब लागू हुआ था? ये भी आप लोग जरूर याद रखिए क्योंकि ये क्वेश्चन भी एग्जाम में ऑलरेडी कई बार आ चुका है। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फिफ्टींथ जुलाई 2010, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए भारतीय रुपए का नया प्रतीक जो है ये वाला चिन्ह जो है दोस्तों आपका, ये डी उदय कुमार द्वारा डिजाइन किया गया था। ये भी आप लोग जरूर याद रखिएगा। भारतीय रुपए के नए प्रतीक को 15 जुलाई 2010 को केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा अपनाया गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा नासा उपग्रह ज्वालामुखी और भूकंप की चेतावनी जारी करेगा? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? बिल्कुल दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा सी I R E S, यानी कि option B is the right answer. तो ये आप लोगों को याद रखना है। तो इसकी अगर मैं बात करूं दोस्तों, CubeSat imaging radar for earth science, इस क्वेश्चन इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। ये फुल फॉर्म भी आप नोट कर सकते हैं। पीएम नरेंद्र मोदी ने किस शहर में doctor B R Ambedkar international centre की आधारशिला रखी? जल्दी बताइए दोस्तों। ये आधारशिला रखी गई है न्यू दिल्ली में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में डॉक्टर अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर को राष्ट्र को समर्पित किया। उन्हें अप्रैल 2015 में से सॉरी 15 में इस स्थान की आधारशिला रखी थी। ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। दोस्तों क्वेश्चन है, प्रथम कार्यरत लेजर किसने विकसित किया? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होएगा थियोडोर माइमान, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन आता है, यूएनओ के महासचिव किसके द्वारा नियुक्त किए गए हैं? तो ये दोस्तों जो नियुक्त होते हैं <clears throat> सॉरी, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा महासभा यानी कि जनरल असेंबली द्वारा नियुक्त किए गए हैं। अगला क्वेश्चन आता है, एक उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को दूसरे उच्च न्यायालय में स्थानांतरित करने के लिए कौन अधिकृत है? ये अधिकार किसके पास है? Who is authorized to transfer the जजेस of one high court to another high court. तो गाइज ये जो अधिकार है ये हमारे राष्ट्रपति जी के पास है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, बद्री केदार महोत्सव किस देवता को समर्पित है?
मेरे प्यारे दोस्तों, ये बद्री केदार महोत्सव जो है ये विष्णु और शिव को समर्पित है। ठीक है, बद्री केदार महोत्सव संयुक्त रूप से भगवान विष्णु और भगवान शिव को समर्पित है। उत्तराखंड में हर साल बद्री केदार महोत्सव आयोजित होता है, तो यह भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों क्या कहता है कि एक सुरक्षित माचिस की नोक खालिस्तान का बना होता है। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल दोस्तों एंटीमी सल्फाइड और गोंद और पाउडर ग्लास, यानी कि फर्स्ट दोनों, only first and second is the right answer, यह आप लोग याद रखिए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ गर्म करने पर ऊर्ध्वपातन से गुजरता है? तो दोस्तों ये सभी पदार्थ जो है, ठीक है, तो right answer is iodine, naphthalene और कपूर, तो right answer is all the above. Question है, इनमें से कौन सा रस अग्नाशय से स्रावित होता है? तो अग्नाशय से दोस्तों आपका ट्रिप्सिन और पेप्सिन, यानी कि बोथ दोनों फर्स्ट और सेकंड राइट आंसर हो जाएगा, स्रावित होते हैं, ठीक है ना। चलिए जी अगला क्वेश्चन आ जाता है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? Which of the following statement are correct. तो कौन सा कथन सही है, जल्दी से आंसर बता दीजिए। तो यहाँ पे दोस्तों अगर मैं बात करूँ, ये तीनों ही कथन, तीनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है, तो all the above is the right answer, ये आप लोगों को याद रखना है। निम्नलिखित में से किस जोड़े को सही मिलाया गया है? तो किस जोड़े को दोस्तों सही मिलाया गया है ये आप लोगों को बताना है। Which of the following pair have been matched correctly. तो विटामिन ई रिप्रोडक्शन बिल्कुल सही है। देखिए विटामिन ए जो है वो नाइट ब्लाइंडनेस, विटामिन ए की कमी से होता है, light night blindness. Vitamin B दोस्तों बेरी बेरी हो जाएगा, विटामिन सी स्कर्वी हो जाएगा, विटामिन ई रिप्रोडक्शन हो जाएगा, ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो विटामिन सी यहाँ पे गलत लिखा है, विटामिन सी क्या बताया मैंने, स्कर्वी हो जाएगा। विटामिन बी मैंने बताया बेरी बेरी जो कि ऑप्शन में नहीं है, और विटामिन ए से आपका नाइट ब्लाइंडनेस हो जाएगा, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। क्वेश्चन है, निम्न में से कौन इनपुट डिवाइस है? इनमें से तीनों में से कौन सी इनपुट डिवाइस है? देखिए कंप्यूटर में दोस्तों एक इनपुट डिवाइस होती है, एक आउटपुट डिवाइस होती है। माउस इनपुट डिवाइस है, कीबोर्ड भी इनपुट डिवाइस है, स्कैनर भी इनपुट डिवाइस है, तो all the above is the right answer. देखिए इनपुट डिवाइस का मतलब है जो कंप्यूटर की स्क्रीन में आप कुछ भी आ, क्लिक करेंगे तो वो इन हो जाएगा, ठीक है, वो इनपुट डिवाइस है। यानी कि माउस से आप कुछ भी क्लिक करके इन कर रहे हैं, कीबोर्ड से भी कुछ टाइप कर रहे हैं इन कर रहे हैं, स्कैनर से भी कुछ स्कैन कर रहे हैं, तो वो कंप्यूटर के अंदर ही जाने वाला है। तो क्या हो जाएगा, इनपुट डिवाइस है सारी।
दोस्तों हाफ बॉयफ्रेंड किसने लिखी है? हाफ बॉयफ्रेंड जो बुक है वो किसने लिखी है? तो देखिए हाफ गर्लफ्रेंड तो चेतन भगत ने लिखी है, है ना। इससे पहले हाफ गर्लफ्रेंड आई थी जो कि चेतन भगत ने लिखी थी। ये लिखी है दोस्तों किशोर मनोहर ने, तो ये आप लोगों को जरूर याद रखना है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, वेंकैया नायडू ने उपराष्ट्रपति बनने के लिए किसे पराजित किया? जब दोस्तों वी के नायडू उपराष्ट्रपति बने थे तो उन्होंने किसको पराजित किया था? ठीक है, तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले को दोस्तों डिफीट किया था, तो ये आप लोगों को याद रखना है। देखिए वेंकैया नायडू ने उपराष्ट्रपति चुनाव में गोपाल कृष्ण गांधी को हरा हराया था, वे भारत के तेरहवें उपराष्ट्रपति बन गए और श्री रामनाथ कोविंद ने श्री नायडू को तेरहवें उपराष्ट्रपति रूप में शपथ दिलाई, ये भी आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन आता है मानव शरीर में सबसे कमजोर मांसपेशियां क्या है? देखिए सबसे कमजोर मांसपेशियां जो है दोस्तों, what is the weakest muscle in human body is stapes, यानी कि ऑप्शन यहाँ पे आपका सी हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है <clears throat> दोस्तों बर्फबारी यानी कि स्नोफॉल कब होता है, किस कंडीशन में होता है? तो बर्फबारी यानी कि स्नोफॉल जो दोस्तों होता है आपका व्हेन दोस्तों जब संघनन जीरो डिग्री सेल्सियस से नीचे होता है और गुच्छे के रूप में वर्षा होती है, यानी कि पानी की जो फॉर्म हो जाती है वो गुच्छे के रूप में हो जाती है, उस कंडीशन को दोस्तों क्या बोलते हैं? स्नोफॉल बोलते हैं, बर्फीली बारिश। मणिपुर राज्य को नागालैंड राज्य से अलग करने वाली पहाड़ी श्रृंखला के रूप में जाना जाता है, ये बताइए दोस्तों। ये जानी जाती है बेरा बरेली की पहाड़ी, ठीक है, बरेल की पहाड़ी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मणिपुर राज्य को ना, नागालैंड राज्य से अलग करने वाली पहाड़ी श्रृंखला को दोस्तों ब्रेल पहाड़िया के रूप में जाना जाता है। ब्रेल असम की सबसे ऊंची पहाड़ी श्रृंखला है, ये पॉइंट भी आप लोग नोट कर सकते हैं। क्वेश्चन आता है पूर्वोत्तर सीमांत railway निर्माण ने भारत का सबसे बड़ा घाट पुल बनाया है जिसमें भारतीय राज्य है, तो जिसमें दोस्तों भारतीय राज्य कौन सा है अपना? बिल्कुल मणिपुर हो जाएगा, तो इसमें भारतीय राज्य अपना मणिपुर है। पूर्वोत्तर सीमांत railway निर्माण ने भारत के सबसे ऊंचे railway घाट पुल का निर्माण किया है। यह मणिपुर के नोनी के पास एक जिला पड़ता है दोस्तों, तामेंगलांग जिले में मकुर नदी के पर बनाया गया है। ये पॉइंट भी आप लोग याद रख सकते हैं, ठीक है। और प्लीज़ नेक्स्ट वीडियो पे चल रहे हैं, रेगुलर देखते रहा करें, ठीक है ना। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूला करें। टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे पीडीएफ आपको मिल जाएगी, Saurabh Malik ऑफिशियल नाम से टेलीग्राम है, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए और देखिए गाइज, एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि अनअकैडमी पर आपको मिल जाता है, जहाँ पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video. मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं, ठीक है। नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा, ठीक है। बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत, ठीक है। और देखिए अनअकैडमी पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, अनअकैडमी प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास नोटिफिकेशंस आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.